श्राद्ध पक्ष में ना खरीदे ये चीजें, करोड़पति को भी कर देती हैं कंगाल। पितृपक्ष के दौरान पूर्वजों को याद किया जाता है, उन्हें प्रसन्न करने के लिए श्राद्ध और दान इस अवधि में करते हैं। लेकिन कुछ ऐसी वस्तुएँ हैं जिनको खरीदना पितृपक्ष में अच्छा नहीं माना जाता। पितृपक्ष साल 2024 में 17 सितंबर से शुरू है। 2 सितंबर को सर्वपितृ अमावस्या के दिन पितृपक्ष का समापन होगा। पितृपक्ष के दौरान तिथि के अनुसार पितरों का श्राद्ध किया जाता है। साथ ही जिन पूर्वजों के मृत्यु की तिथि ज्ञात नहीं होती, उनका श्राद्ध सर्वपितृ अमावस्या के दिन किया जाता है। पितृपक्ष के दौरान हमें कुछ नियमों का पालन करने के लिए भी कहा जाता है, जैसे इस दौरान दाढ़ी बाल नहीं कटवाने चाहिए, बड़े बुजुर्गों से बहसबाजी नहीं करनी चाहिए। इसके साथ ही कुछ ऐसी वस्तुएँ भी हैं जिनको पितृपक्ष के दौरान खरीदना सही नहीं माना जाता। इन चीजों को खरीदने से पितृ नाराज होते हैं। आइए जान लेते हैं इन वस्तुओं के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप पर सदैव बना रहे तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में जय माता लक्ष्मी जरूर लिखें। नंबर एक, नमक। पितृपक्ष के दौरान दान का बड़ा महत्व है। इस दौरान नमक का दान भी आप कर सकते हैं, लेकिन नमक खरीदना इस समय सही नहीं माना जाता। इसलिए श्राद्ध शुरू होने से पहले ही आपको नमक खरीद लेना चाहिए। पितृपक्ष के दौरान नमक खरीदने से बीमारियाँ आपको घर सकती हैं। नंबर दो, सरसों का तेल। अगर आप पितृपक्ष के दौरान सरसों का तेल खरीदते हैं तो पितरों के साथ ही शनिदेव भी कुपित हो जाते हैं। इसलिए गलती से भी इस दौरान सरसों का तेल न खरीदे। इसको भी पितृपक्ष शुरू होने से पहले ही खरीदकर आपको रख देना चाहिए। नंबर तीन, झाड़ू। झाड़ू का संबंध माता लक्ष्मी से है। पितृपक्ष के दौरान झाड़ू खरीदने से भी आपको समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, खासकर आपकी आर्थिक स्थिति पर इसका विपरीत प्रभाव पड़ता है। इसलिए श्राद्ध के दौरान झाड़ू खरीदने की गलती न करें। नंबर चार, नए वस्त्र और आभूषण। पितृपक्ष वह समय है जब हम अपने पितरों को याद करते हैं और सात्विक जीवन जीते हैं। इसलिए गलती से भी आपको पितृपक्ष के दौरान नए वस्त्र और आभूषण खरीदने से बचना चाहिए। इस अवधि में ज्यादा साज सज्जा करने की बजाय सात्विक रहने से पितृ प्रसन्न होते हैं।
नंबर पाँच, वाहन और भूमिभवन। पितृपक्ष के 15 से 16 दिनों में आपको वाहन और भूमिभवन खरीदने से भी बचना चाहिए। अगर गलती से आप ऐसा कर लेते हैं तो इसके गंभीर परिणाम आपको भुगतने पड़ सकते हैं। इस दौरान भूमि या वाहन की खरीदारी करने से फायदे की जगह आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। आइए अब जानते हैं पितृपक्ष में किन चीजों को खरीदना होता है शुभ। नंबर एक, काले तिल। पितृपक्ष में काले तिल को बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे में इन दिनों में अगर आप काले तिल खरीद कर लाते हैं या इसका दान करते हैं तो बहुत ही शुभ होता है। नंबर दो, जौ। पितृपक्ष में जौ की खरीदारी करना बहुत ही शुभ माना जाता है। धार्मिक दृष्टि से जौ को सोना माना जाता है। पितृपक्ष में इन्हें घर लाने से या दान करने से धन में वृद्धि होती है। नंबर तीन, चावल। श्राद्ध कर्म में कच्चे चावल का इस्तेमाल किया जाता है। इन्हें चांदी के समान माना जाता है। ऐसे में इन दिनों में चावल घर लाना बहुत ही शुभ माना जाता है। नंबर चार, चमेली का तेल। शास्त्रों के मुताबिक अगर पितरों को चमेली का तेल अर्पित किया जाता है तो वह इससे तृप्त होते हैं। ऐसे में पितृपक्ष के दौरान चमेली के तेल को घर में लाना या दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है। नंबर पांच, नए कपड़े। पितृपक्ष में जहां खुद के लिए नए कपड़े खरीदने की मनाही होती है, वहीं पितरों के निमित्त के लिए इस दौरान नए कपड़ों को खरीदना शुभ माना गया है, क्योंकि इससे पितर तृप्त होते हैं और आशीर्वाद देते हैं। लेकिन ध्यान रहे कि इस दौरान खरीदे गए कपड़ों को दो ब्राह्मणों को दान कर दें, खुद इसका इस्तेमाल न करें। नंबर छह, सफेद फूल। पितरों को खुश करने के लिए सफेद फूलों का यूज किया जाता है। ऐसे में अगर पितृपक्ष के दौरान घर में सफेद फूल लेकर आते हैं तो इससे पूर्वज खुश होते हैं और अपना आशीर्वाद बनाए रखते हैं। वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।